स्वागत है आज की नई कहानी में। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर करें।
महिला ने पति को सुनाई दर्द भरी दास्तां, सौतेली मां ने कराया अपहरण, दो युवक करते रहे शारीरिक शोषण। Gwalior women kidnapped. Gwalior की एक महिला का उसकी सौतेली मां ने अपहरण करवा दिया। दो युवक उसे बेहोश करके यूपी के हरदोई ले गए। दो माह तक महिला के साथ दुष्कर्म होता रहा। युवकों के चंगुल छूटी महिला किसी प्रकार अपने पति के पास पहुंची और फिर एफआईआर दर्ज कराई। Gwalior शहर के गोला का मंदिर थाना क्षेत्र की रहने वाली एक विवाहिता का उसी की सौतेली मां ने दो युवकों से अपहरण करवा दिया। महिला को यूपी के हरदोई शहर में बंधक बनाकर रखा गया। महिला का दो महीने तक दोनों युवकों ने शारीरिक शोषण किया। विरोध करने पर महिला से मारपीट की गई। इस बीच महिला जब गर्भवती हो गई तो उसे गोलियां खिलाकर गर्भपात करा दिया गया। किसी तरह महिला युवकों के कब्जे से छूटी और अपने घर पहुंची। महिला की तीन साल पहले हुई थी शादी। महिला की गुमशुदगी भिंड के अमायन थाने में दर्ज है। पुलिस के अनुसार गोला का मंदिर क्षेत्र के गायत्री नगर की रहने वाली महिला का मायका मूल रूप से भिंड के अमायन में है। महिला की शादी तीन साल पहले हुई थी। इसी साल जनवरी में महिला अपने पिता के पास कुछ दिन रहने के लिए गुजरात गई थी। गुजरात में उसका पिता एक कंपनी में नौकरी करता है। पिता के साथ उसकी सौतेली मां भी रहती है। कुछ दिन वहां रहने के दौरान महिला की पहचान विशाल गुप्ता नामक युवक से हुई। नशीला पदार्थ खिलाकर बेहोश किया। विशाल भी युवती के पिता के साथ निजी कंपनी में काम करता था। इस बीच जब युवती वापस घर लौट रही थी तो उसकी सौतेली मां एवं विशाल गुप्ता भी उसके साथ आ गए। विशाल व सौतेली मां ने महिला को अच्छा काम दिलवाने का झांसा दिया और उसे प्रसाद में नशीला पदार्थ मिलाकर दे दिया। इसके बाद वह बेहोश हो गई। जब उसको होश आया तो वह उत्तर प्रदेश में थी। यहां विशाल गुप्ता और रोहित सिंह चौहान ने उसका दैहिक शोषण किया। 24 साल की एक महिला को अगवा, किडनैप कर सवा दो महीने तक गैंग रेप, गैंग रेप करने का एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। इसमें चौंकाने वाला तथ्य यह भी उजागर हुआ कि अपहरण और कुकृत्य, रेप कराने के पीछे सौतेली मां, स्टेप मदर का ही हाथ था, जबकि अपहरण करके ले जाने वाला आरोपी पीड़िता के पति का दोस्त ही था। पुलिस पुलिस ने केस दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। क्या है घटनाक्रम? पीड़िता ने पुलिस को बताया कि उसका मायका भिंड भिंड में है और ससुराल Gwalior Gwalior में है। उसके पिता अहमदाबाद में पेंटर का काम करते हैं। आरोपी विशाल भी उसके पिता के साथ पेंटर का काम करता है और उसके पति का दोस्त भी है।
यही वजह है कि उसका घर पर आना जाना रहता है। महिला का आरोप है कि दोनों उसे बंधक बनाकर लगातार उसके साथ रेप करते रहे और धमकाते भी रहे। महिला के पास लगभग एक लाख चालीस हजार नकद और लाखों कीमत के गहने भी थे जो आरोपियों ने ले लिए। पति ने भिंड में दर्ज कराई गुमशुदगी की रिपोर्ट। पीड़िता के पति ने पहले उसे तलाशा, लेकिन जब उसका कोई पता नहीं लग सका तो उसकी गुमशुदगी भिंड थाने में दर्ज कराई, लेकिन उसका कोई पता नहीं चल सका। वहीं मौका लगते ही युवती ने अपने पति को गुपचुप तरीके से फोन कर बताया कि वे कहाँ हैं, तो पति उसके पास गया। जैसे तैसे आरोपियों के चंगुल से छूटकर महिला अपने पति के पास पहुंची। फिर उसका पति उसे साथ लेकर Gwalior आया। ऑन मिली जानकारी के अनुसार मामला Gwalior के गोला मंदिर थाना क्षेत्र का है, जहां रहने वाली 24 साल की युवती की तीन साल पहले ही शादी हुई थी। शादी के कुछ समय बाद युवती अपने ससुराल को छोड़कर पिता के पास अहमदाबाद चली गई, जहां उसके पिता एक कंपनी में काम करते थे। यहां पीड़िता की सौतेली मां भी रहती थी। यहां रहने के दौरान युवती की पहचान अपने ही पिता के साथ काम करने वाले विशाल से हो गई। कुछ दिन पिता और सौतेली मां के साथ रहने के बाद युवती Gwalior लौट रही थी। इसी दौरान उसकी सौतेली मां और विशाल उसे रोकने आ गए। दोनों ने पीड़िता को अच्छी नौकरी दिलाने का वादा किया। पीड़िता की माने तो इस दौरान दोनों ने अच्छे काम की शुरुआत से पहले प्रसाद खाने की बात कहते हुए प्रसाद दिया, जिसके बाद उसे नशा होने लगा। बताया गया कि इसके बाद पीड़िता को दोनों दोई उत्तर प्रदेश ले गए। यहां विशाल और रोहित ने दो महीने तक उसे बंधक बनाकर रखा और रोजाना अपनी हवस पूरी करते थे। वहीं जब पीड़िता आरोपियों का करतूतों का विरोध करते तो उसे लात और घूंसों से पीटा जाता था। किसी तरह उनके चंगुल से छूटकर वह दो दिन पहले अपने घर आई और पति को पूरी घटना बताई। इसके बाद वह पति के साथ गोला का मंदिर थाना पहुंची। छग को एक और वंदे भारत एक्सप्रेस के सौगात। दुर्ग से विशाखापट्टनम तक दौड़ेगी ट्रेन, देखें टाइम टेबल और रूट। बताया गया कि युवती के साथ लगातार शारीरिक संबंध बनाने के दौरान वह गर्भवती हो गई। जब इसका पता आरोपियों को लगा तो उन्होंने उसे गर्भपात की गोलियां खिलाकर उसका गर्भ गिरा दिया गया। गर्भपात की गोलियां खिलाने से उसकी हालत खराब हो गई है। पुलिस के मुताबिक पीड़िता की स्थिति इतनी नाजुक है कि उसका मेडिकल परीक्षण कराने में भी पुलिस को परेशानी आई।